हेलो दोस्तों, वेलकम हैं आपका हमारे यूटीब चनल में पैंसनर्स, फैमिली पैंसनर्स और करमचारियों के लिए 18 मंस के डियो और डियार पर एक बहुत ही बड़ा लेटस्ट अपडेट आया है जिहां दोस्तों, जिसका असर सिधा सिधा आपके फैमिली पैंसन और पैंसन पर पढ़ने वाला है और साथी साथ करमचारियों की सहली पर भी पढ़ेगा पूरी वीडियो को लास्ता देखीगा और अगर चैनल पहली बारा है तो चैनल को जरूर सब्सकारिब करेगा साथ साथ आप मुआरी वीडियो की लेटस्ट नोटिफिकेशन की लिए घंटे के निसान पर जरूर प्रेस करिए सब भी आपके पास मारी वीडियो की लेटर्स नोटिफिकेसा ना पाएगी और आप मारी वीडियो को इसी तरीके से आगे भी वाच कर पाएगे जैसा कि आप सभी को पता है कि 18 मंस का DA और DR का जो एडियस था उसको गोवर्मेंट ने होल पर रखा था और फ्रीज होने के बाद में फिर सब आपको आगे कंटिन्यू बढ़ते हुए जो परसेंटेज पर महेंगाई बत्ते और महेंगाई राहत को प्रोवाइट करा आया था तो उसके बाद में बहुत सारे मीडिया और बोल सकते हैं बहुत सारे अललग लेवल पर यूनियन और फेटरेशन ने सरकार को इसके रिकार्डिंग लेटर लिखे कई बार कई बार और request भी की और कई बार जो है इसके regarding meeting भी हुई और इस issue पर यानि 18 months के DA और DR के areas पर कई बार इस पर बात भी हुई लेकिन सरकार ने express कर दिया कि 18 months का DA और DR का areas है वो नहीं दिया जाएगा हाना कि इसके regarding और भी कई सारी चीज़ें होती रहती है लेकिन हाना कि मुझे भी लगता है कि सरकार जो है government ने बहुत पहले ही clear कर दिया था या instruction clear कर दिये थे कि आपका जो 18 months का DA और DR का areas है वो आपके खातों में नहीं आएगा यानि आपको वो नहीं दिया जाएगा तो ऐसे में pensioners के अलावा भी कई सारी चीज़ें है इसमें इसमें actually क्या है कि एक बहुत मीटिंग होती रहती है जिसमें यह issue ज़रूर रहता है आमेसा कि 18 months का DA और DR का areas जो है 18 months का DA और DR का areas है वो आपको नहीं मिलेगा लेकिं फिर भी मीडिया में ऐसी खबरे आती है तो वह सारे pensioners भी comment करके पूछ रहती है कि उनको 18 months का DA और DR का areas मिलेगा तो मैं बता दू नहीं मिलेगा बहुत कम चांस है इसके अलाकि कुछ अलग से कुछ हो जाए तो कहां नहीं